इमाम हुसेन को हमेशा ये मनना था कि इज़त से मरना जिल्दत के जिन्दगी से कहीं गुना बेता है दोस्तो क्या आपको पता है हमारे सिया मुसल्मन भायों ने खून के नदिया बाहा के महरम के दिन क्यूं मनाते चलिए इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं तो वीडियो में आके बाढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेला इकन को ज़रूर दबाएए और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कॉमेंट करके जाएए तो चलिए वीडियो को शूरू करते हैं दोस्तों इसलामी कलेंडर के हिसाब से महरम का महिना पहला महिना होता है जैसा जानौर इंग्लिश कलेंडर के हिसाब से जानौरी का महिना होता है हमारे सिया मुसल्मानों ने महरम के महिना को भी गम के महिना के हिसाब से मानते है क्योंकि दोस्तों महरम के महिने में क्योंकि 14 साल पहले उनके काफिली के साथ लगबक 70-72 लोगों के साथ उनको शहीद कर दिया गया था तो जिसके गम में ये दिन मनाया जाता और उस काफिली के अंदर उनके फैमिली और जो है उनके छे मैने के बच्चा आली आजगर पे शामिल था दोस्तों आखिर क्यों उनक उसर शॉयर करते हैं दोस्तों हजरत हुसें रजिय आनों ने जिन्होंने सेवंझ संचुर्य में पायदा होए थे और जिनके पताजी ते हज़रत इमाम अली रजिय आनों को फवाष्ट इमाम और फवाष्ट खलीवा के हिसाब से माना जाता है तो हमारे अगा हज़र्द मुहम्माद ﷺ के वाफात के बाद लगबग 50 साल के बाद मुसल्मान के उपर बहुत सारे जल्म और बहुत सारे टॉर्चर होने लगा था जिसके वस्ते मुसल्मान पुरे दुनिया में परेशान हो गए थे तो दोस्तो उस वक्त खलीफफफ की हुकुमत चलता था और अस वक्त सिरिया के अंदर एक्छालिम बिजले जाम से ह हकुमत करने लागे और बहुत टोड़please करने लागे जिसकी हकुमाइट से प्रैशन हो और जुस Biden करें कुफा श्हेर के कुफा के लोबों ने आके थुसाइम। हानु से आके मदद की गूह लगा जए तो कुफा सेहर के लोगों को बचाने के लिए हजद्ध हुसेन ने याजीद के खिलाफ जो है जंग के एलान कर दिये थे तो ताकि उन्हों को हर परेशान से नज़ाद दिला सके जंग के एलान करने के बाद हजद्ध इमाम हुसेन ने अपने अपने काफिले को लेके लगब सत्तर से बहत्तर लोगों को लेके जंग के लिए निकल पड़े और जाके जो है करबला मैदन में जाके रुखे तो वहां पर रुखने के बाद गर्मी के वज़े से और भूग के वज़े से बहुत ही मुश्किल हाला से गुज़र रहे थे दिन वो फ्रेक्स नाम के एक नदी याजित के हकुमत के एरिया से करबला की इस तरह आता था उस टाइम पे तो वो उस नदी के पानी को भी बंद कर दिया गया था ताकि इन लोगों को और मुशलत का समना करना पड़े उस जंग करबला की जंग से पहले याजित ने इलान कर दिये थे मुझे बादशा के हिसाब से यानि खलिफा का हिसाब से कबूल कर लो ने तो सब को खतल कर दिया जाएगा तो इमाम हुसेन ने एक सच्छा और इमानदार जो है इमाम थे जिसके वस्ते उन्होंने उनका प् पतल गवाना यानि मर जाना तो उस टाइम पे उस जंग में लगब बाहतलों मुसल्मन भायों को शहिद कर दिया गाए था और साथ सारी माम हुसेन ने उनके फैमली को भी शहिद कर दिया गाए तो इस दरदना कहानी को याद करते हुए जो है हमारे सिया भायों ने महरम के मानाते इस दुख भरी वाकिया को याद करते हुए महरम के दिन माना जाता हूँ तो आई होग कि आप लोगों को ये वीडियो में पुरा महरम क्या है वो समझ में आगा क्यूं सिया क्यूं सिया भायों ने इतना खुन के नदिया बहा के जो है महरम के दिन याद करते वह आई ह प्रफेस्ट